Hello दोस्तों, नमस्कार। आप लोगों का मेरे इस चैनल में स्वागत है। मैं आज आप लोगों को बताने वाला हूं कि PM internship क्या है, PM internship क्या है, उसका किस तरीके से फॉर्म ऑनलाइन करना है, कंप्लीट प्रोसेस बताएंगे और इसका उपयोग आप कैसे करेंगे। तो यहाँ पर PM internship के बारे में हम बता दें, PM internship का मतलब दोस्तों ये हुआ, PM द्वारा जो है एक स्कीम चलाई जा रही है जिससे कि आप जो है इसमें एक साल का वर्क कर सकते हैं। चलिए हम यहाँ पर आपको दिखा देते हैं। यहाँ पे होम का बटन मिल जाता है, यहाँ पे गाइडलाइंस मिल जाती है। इंग्लिश से या हिंदी में आप अपने अकॉर्डिंग डाउनलोड करके रीड आउट कर सकते हैं। या फिर क्यू है जो उसमें कि कुछ क्यूरी दी गई है, इसमें आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे जितनी भी कंपनी है वो जितनी भी कंपनी है यहाँ पे दिखाई गई है, जो जो कंपनी इसमें जो भाग ले रही है PM internship के अकॉर्डिंग आप यहाँ पे देख सकते हैं। 12 पेज का ये पेज है, आप यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग देख सकते हैं किस कंपनी में कितनी आपकी होने वाली है। तो आप यहाँ पे मैनुअली भी आप चेक कर सकते हैं और फिर उसके बाद आपको यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पे इनका है सपोर्ट का ऑप्शन देख रखा है, कॉल सेंटर नंबर भी है, इन पर आप बात करके इनके और भी जानकारी लेना चाहते हैं ले सकते हैं। और यहाँ पे कोई भी रिक्वेस्ट रेज करना चाहते हैं तो यहाँ रेज भी कर सकते हैं, ट्रैकिंग भी कर सकते हैं अपने जो भी एप्लीकेशन है। तो अब आप बात करते हैं कि PM internship के लिए आप क्या क्या क्यूरी होनी चाहिए। तो पहले PM internship के लिए आप ध्यान रखिएगा, आपकी जो एजुकेशन होनी चाहिए, आपकी education not enrol and full time. आप एजुकेशन कुछ भी आप दे सकते हैं, जैसे हाई स्कूल पढ़े हैं, इंटर पढ़े हैं, ITI candidate है, कुछ जितनी आपकी डिग्री है आप वहाँ पे अपना रोल कर सकते हैं। तो यहाँ पे not enrol full time आपको इसमें बताया गया है कि आपको यहाँ पे जो भी आपकी एजुकेशन है आप फुल देना चाहते हैं दे सकते हैं, नहीं तो आप कोई दिक्कत नहीं, आप सिर्फ PM internship में भाग लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। इसमें आपको बताया गया एज की क्राइटेरिया 21 से 24 साल होने वाली है। और जॉब के यहाँ पर देख सकते हैं not employ and full time. यहाँ बताया गया कि जॉब जो आपकी लगने वाली है उसमें आपको फुल टाइम वर्क नहीं दिया जाएगा, अर्थात एक साल बाद आपको निकाल दिया जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फैमिली सेल्फ स्पाउस पार्टनर जो नो, यहाँ पे no member is earning more than 8 lakh per annum, no more has been government job. इसका मतलब दोस्तों ये हुआ कि आपके फैमिली में वो PM internship में भाग ले सकता है जिसके मेंबर में कोई भी एक व्यक्ति, फैमिली में कोई भी एक व्यक्ति 8 लाख से ऊपर ना कमाता हो और ना तो कोई गवर्नमेंट जॉब हो, वही इसमें भाग ले सकता है। और इसमें स्पष्ट बताया गया है PM internship जो आपका है वो आपको टॉप 12 मंथ की टॉप कंपनी में आप काम करेंगे 12 मंथ के लिए। और यहाँ पे जो कि सैलरी जो होगी आपकी 4500 रुपये होगी, गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग 500 रुपये दिया जाएगा, टोटल मिलाकर के 5000 दिए जाएंगे। और यहाँ पर आपको बताया गया है कि a one time grant total 6000 रुपये इंसर्ट आपको टोटल मिला करके 6000 रुपये आपको दिए जाएंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे इंश्योरेंस कवर भी होगा अगर आप PM internship में के अंडर आप काम करते हैं। जीवन जीवन ज्योति बीमा योजना के तहत प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा के अवगत गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अकॉर्डिंग। और भी यहाँ पर देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन कैसे करेंगे इसके बारे में बताया गया है और आपको हम रजिस्ट्रेशन करके दिखाएंगे। और यहाँ पे देख सकते हैं यूजर मैनुअल कैंडिडेट प्रोफाइल है, user manual candidate profile Hindi है। आप अपने अकॉर्डिंग जो भी आप रीड आउट करना चाहते हैं कर सकते हैं। तो हमने आपको ये बताया है कि कौन कौन एलिजिबल है। यहाँ पर 21 से 24 साल होनी चाहिए। आपका एजुकेशन की यहाँ पे कोई बात ही नहीं की गई है, आप जितनी पढ़ाई लिखाई है उतना आप डाल सकते हैं। और यहाँ पर आपको बताया गया फुल टाइम जॉब नहीं दी जाएगी। और इसमें बताया गया है कौन कौन एलिजिबल है। आपके फैमिली में कोई भी मेम्बर या आप खुद 8 लाख से ऊपर नहीं कमाना चाहिए और आपका जो गवर्नमेंट में आपके घर में कोई गवर्नमेंट जॉब नहीं होनी चाहिए। तो आपके यहाँ पर देख सकते हैं कोई भी कैंडिडेट यहाँ पे ऑनलाइन कर सकता है, जिसकी आपका यहाँ पे 1 साल के लिए रखा जाएगा। और यहाँ पे आने के बाद आपको यहाँ पे मिल जाता है यूथ रजिस्ट्रेशन, इस पर आपको क्लिक करना है। रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर मांगा जाएगा और कन्फर्म पे क्लिक करेंगे और सबमिट पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे दोस्तों हम बता दें कि वो आप वही नंबर फिल करिएगा जो आधार कार्ड से रजिस्टर्ड हो, जिससे कि आपको क्या होता है यहाँ पे डिजी लॉकर या आधार के माध्यम से ये ओपन होगा। और यहाँ पे जैसे क्लिक करेंगे उसके बाद आपके मोबाइल पर OTP आएगा, OTP यहाँ पे आप डाल दीजिएगा। OTP जैसे ही डालेंगे उसके बाद इस तरीके का डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। OTP आप डालेंगे उसके बाद आपके मोबाइल पे एक पासवर्ड सेंड किया जाएगा, उस पासवर्ड को यहाँ पे प्रॉपरली फिल करिएगा। और यहाँ पे एक न्यू पासवर्ड बनाना है। पासवर्ड आपको स्पष्ट बताया गया है 8 कैरेक्टर का होना चाहिए, one character upper case, one character lower case और एक डिजिट होना चाहिए और एक स्पेशल कैरेक्टर होना चाहिए। जैसे कि आपका अगर नाम अगर रमेश है तो कैपिटल R रख करके सारे एलिमेंट को छोटा रखिए, @ लिखिए, फिर उसके बाद आप अपना ईयर मेंशन कर दीजिएगा, जो भी वर्ण होगा ईयर मेंशन करें, कंफर्म पासवर्ड पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करेंगे। जैसे सबमिट पे क्लिक करेंगे इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा। तो लॉगिन सिक्योरिटी जो भी कुछ यहाँ पे आपका सुरक्षा कोड दे रखा है उसको फिल करेंगे और यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आधार बेस्ड eKYC के अकॉर्डिंग आपका लॉगिन हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं डिजी लॉकर के अकॉर्डिंग आप लॉगिन होना चाहते हैं या आप आधार बेस। यहाँ पर आधार बेस अभी ओपन हो रहा है दोस्तों। तो यहाँ पर हम चलिए डिजी लॉकर के अकॉर्डिंग हो जाते हैं, चाहे आधार बेस कोई दिक्कत नहीं, जो भी आधार कार्ड से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उसी पे OTP आएगा। तो यहाँ पे फर्दर पे क्लिक करेंगे, प्रोसीड फर्दर पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे जैसे क्लिक करेंगे तो इस तरीके का डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा PM internship scheme के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर जो भी आधार नंबर है आधार नंबर डालिएगा और नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। जैसे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे जो भी आधार कार्ड से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा तो यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद उस मोबाइल पर OTP आएगा, OTP यहाँ पे हम डाल लेंगे। जैसे OTP डालेंगे इस तरीके का डैशबोर्ड अगेन ओपन हो जाएगा। आप इसमें कुछ भी चेंजेस नहीं कर सकते। अब आपको क्या करना, अलाउ पे क्लिक करना है। जैसे अलाउ पे क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं eKYC के बेस पे आपका यहाँ पे फोटो शो हो जाएगा, आपका नाम शो हो जाएगा और यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ और उसके बाद जेंडर, फिर उसके बाद फादर्स नेम आपको जो भी मेंशन करना है आप अपने अकॉर्डिंग मेंशन कर सकते हैं। यहाँ पे फादर्स, मदर्स या गार्जियन कोई एक मेंशन करेंगे। फिर इसके बाद यहाँ पे कैटेगरी को यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे, जो भी आपकी कैटेगरी होगी। फिर इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं परमानेंट एड्रेस आपको फिल करना है। इसमें हाउस या आप यहाँ पे या अपार्टमेंट नंबर आप मेंशन करेंगे। इसमें लाइन एड्रेस लाइन में आप विलेज मेंशन कर सकते हैं, एड्रेस लाइन 2 में पोस्ट मेंशन कर सकते हैं, स्टेट का चयन कर लेंगे, फिर डिस्ट्रिक्ट का चयन कर लेंगे। यहाँ पे ब्लॉक आप मेंशन करेगा, इसके बाद विलेज लिखेंगे और यहाँ पे जो भी जिप कोड है जिप कोड मेंशन करेंगे। अगर आपका यहाँ पे परमानेंट एड्रेस और करस्पॉन्डिंग एड्रेस करंट एड्रेस दोनों सेम है तो इस पर क्लिक करेंगे, ऑटोमेटिकली डाटा फैच हो जाएगा। तो चलिए डाटा हम फैच कर लेते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं हमारा डाटा फैच हो चुका है। अब आपको करना क्या है, सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे ही सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे अगेन इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा। आपका यहाँ पे देख सकते हैं रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर दिखाएगा। यहाँ पर आपको ईमेल आईडी आपको मेंशन करना है जो आपके पास अवेलेबल हो। जैसे ईमेल आईडी मेंशन करके सेंड OTP पे क्लिक करें, OTP आपको आने के बाद OTP यहाँ पे डाल देंगे, वेरीफाई OTP पे क्लिक करेंगे। जैसे OTP verify करेंगे सेव एंड नेक्स्ट का ऑप्शन आ जाएगा। सेव एंड नेक्स्ट का ऑप्शन आने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं आपका eKYC के अकॉर्डिंग 3 कंप्लीट हो चुका है। अब एजुकेशन डिटेल फिल करना है, बैंक डिटेल, उसके बाद स्किल एंड आप यहाँ पे लैंग्वेज फिल करेंगे, प्रोफाइल कंप्लीट हो जाएगी। तो चलिए हम यहाँ पे एजुकेशन डिटेल फिल करते हैं। यहाँ पे एजुकेशन में जैसे कि 10th की मार्कशीट पहले फिल करिएगा और यहाँ पे जो भी कोर्स ऑल सब्जेक्ट थे 10th में तो ऑल सब्जेक्ट लिखेगा। फिर उसके बाद यहाँ पे आपको मिलता है नेम ऑफ बोर्ड यूनिवर्सिटी। तो आप यूपी बोर्ड से पढ़ाई कर रखे तो यूपी बोर्ड, जिस भी बोर्ड से आपने पढ़ाई कर रखा है तो बोर्ड का नाम लिखिए, चाहे यूनिवर्सिटी नेम लिखिए, कोई दिक्कत इसमें नहीं है। तो चलिए मैं यहाँ पे बोर्ड का नाम लिख देता हूँ, जिस बोर्ड से है हमने बोर्ड लिख दिया। फिर इसके बाद इंस्टीट्यूट नेम लिखेंगे, फिर ईयर आप मेंशन करेंगे किस ईयर में आपने 10th की क्लास पढ़ाई कर रखी है। फिर इसके बाद मार्क था, परसेंटेज था, CGPA था, आप अपने अकॉर्डिंग मेंशन करेंगे। फिर इसके बाद यहाँ पे अगर परसेंटेज सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे आपको परसेंटेज मेंशन करना है और ब्राउज पे क्लिक करके उसको आपको अपलोड करना है, उस PDF format में अपलोड करना है। PDF format में देख सकते हैं। उसके बाद सेव एड मोर पे क्लिक कर देना है। उसी तरीके से आप इसके बाद अगेन आप 12th पास हैं तो 12th पास की आपको डिग्री ऐड करनी होगी। उसके बाद जो भी आपका जैसे कोर्स में आपने PCM ले रखा है, PCB ले रखा है, जो भी आपने ले रखा है, कॉमर्स ले रखा है, आप अपने अकॉर्डिंग मेंशन करेंगे। फिर इसके बाद इसके यहाँ पे बोर्ड का नाम लिखेंगे, फिर इंस्टीट्यूट नेम लिखेंगे, फिर ईयर मेंशन करेंगे। फिर उसके बाद यहाँ पे mark and sorry percentage CGPA और ग्रेड में आप यहाँ पे मेंशन करेंगे, परसेंटेज लिखेंगे और परसेंटेज मेंशन करेंगे और यहाँ पे अपलोड सर्टिफिकेट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे ऐड मोर पे सेव एंड ऐड मोर पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे दोस्तों हमारा डिटेल सेव हो चुका है। अब यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। जैसे ही सेव एंड नेक्स्ट पे दोस्तों क्लिक करते हैं आपको अगेन इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा। आप आधार सीडिंग बैंक अकाउंट आपके पास है तो यस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको सेव एंड प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। जैसे सेव एंड प्रोसीड पे क्लिक करेंगे उसके बाद आपको यहाँ पे यहाँ पे दोस्तों अकाउंट नंबर डालने की ज़रूरत नहीं है, बस केवल यस या नो पे क्लिक करना है। तो फिर उसके बाद माई स्किल में आपके पास जो भी, जैसे कि आपके पास है, जैसे 10th है, 10th आपकी स्किल है। फिर उसके बाद और भी आप जैसे PCB या PCM के अकॉर्डिंग अपने पास किया वो मेंशन करेंगे। फिर और भी आप डिटेल मेंशन करना चाहते हैं कर सकते हैं। जैसे उसके बाद आपको यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग आप यहाँ पे जिसमें रुचि लेना चाहते हैं, स्पीक करना चाहते हैं, लैंग्वेज गुड इंटर्नशिप के अकॉर्डिंग तो कर सकते हैं। चलिए मेरे अकॉर्डिंग नहीं है तो मेरा स्किल नहीं है ये। इसमें भी दोस्तों इसमें भाग लेना चाहते हैं या आपके पास जो भी क्वालिटी है आपको यहाँ पे मेंशन करना पड़ेगा। फिर इसके बाद आपको यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग लैंग्वेज आपको यहाँ पे सर्टिफिकेट यहाँ पर नहीं देना है, केवल लैंग्वेज सर्टिफिकेट एंड एक्सपीरियंस आपको मेंशन करना है। आपको जो भी लैंग्वेज आपको जानकारी अच्छी है उसको आप बारी बारी से मेंशन करेंगे। तो चलिए हमारे पास हिंदी है, हिंदी को सेलेक्ट करने के बाद इंग्लिश मेंशन करना चाहते हैं कर सकते हैं इंग्लिश भी। फिर इसके बाद यहाँ पे पोस्ट एक्सपीरियंस आपके पास अवेलेबल है मेंशन कर सकते हैं। फिर एडिशनल सर्टिफिकेशन आपके पास अवेलेबल मेंशन कर सकते हैं। अदर डिटेल आपके पास है तो मेंशन करना चाहते हैं कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे कंप्लीट प्रोफाइल पे क्लिक करना है। जैसे ही कंप्लीट प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे तो उसके बाद आपको यहाँ पे प्रीव्यू का ऑप्शन आता है, अपने डिटेल्स को एक बार रिव्यू चेक कर सकते हैं। उसके बाद ये आपका जो आया हुआ है दोस्तों आपके डिटेल्स के अकॉर्डिंग आया हुआ है। अब आप इसे प्रिंट आउट करना चाहते हैं कर सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ पे एडिट भी करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपका प्रोफाइल कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद अगर आप कभी भी एडिट भी करना चाहते हैं और भी एजुकेशन तो ऐड करके PM internship में भाग ले सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे व्यू एंड अप्लाई इंटर्नशिप पे क्लिक करना है। जितनी भी कंपनी अभी आई हुई है सारी कंपनी यहाँ पे शो हो जाएंगी। अब आपको कहाँ पे ऑनलाइन करना है, यहाँ पे पहले अपना स्टेट चूज कर लेंगे। फिर इसके बाद जहाँ से भी आप जिस ज़िला से बिलोंग करते हैं ज़िला को चूज कर लेंगे। फिर इसके बाद जो भी आपकी क्वालिफिकेशन है क्वालिफिकेशन सेलेक्ट कर लेंगे। फिर इसके बाद आपको यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन मिलता है किसमें आप भाग लेना चाहते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं भाग ले सकते हैं। टेलीकॉम में टेलीकॉम है और यहाँ पे जिसमें आप भाग लेना चाहते हैं यहाँ पे सिलेक्ट फील्ड आप सेलेक्ट करेंगे। फिर इसके बाद यहाँ पे जो भी अपॉर्चुनिटी आपके अकॉर्डिंग होगी क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे शो हो जाएगा। और अगर आप जो है टेलीकॉम में नहीं जाना चाहते हैं तो इसको अनसेलेक्टेड रखना चाहते हैं तो अनसेलेक्टेड भी रख करके अनसेलेक्टेड रख के यहाँ पे देख सकते हैं कि आपकी एजुकेशन क्या होने वाली है और आपको यहाँ पे एरिया फील्ड क्या होनी चाहिए और यहाँ पे मेन ग्रेजुएशन क्या होनी चाहिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं अलग अलग तरीके से आपको दी गई है। अगर आप बैंकिंग एंड फाइनेंशियल सर्विस में काम सेक्टर के अकॉर्डिंग करना चाहते हैं, बिजनेस डेवलपमेंट अकॉर्डिंग 10th पास होना चाहिए आजमगढ़ में करना चाहते हैं तो यहाँ पे जिस भी स्टेट से आपका अभी आया चल रहा है, सॉरी स्टेट के अकॉर्डिंग जिस भी ज़िला में चल रहा है वो सारे ज़िला आपके होंगे, उसमें आप जहाँ पे भाग लेना चाहते हैं ले सकते हैं। तो ओके दोस्तों, thank you, bye.